नमस्कार दोस्तों, आपका दोस्त arun एक नई वीडियो के साथ पुनः हाजिर है। दोस्तों आज की वीडियो ये CRT Tv पे है। LG की CRT Tv है 21 इंच की, और इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है मैं आपको टीवी ऑन करके दिखा देता हूँ, और अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है तो इसको आप आसानी से दूर कर सकते हैं। दोस्तों अगर इस तरीके की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले आप ध्यान दें कि अगर आप टेक्नीशियन हैं तभी आप काम करेंगे, अन्यथा आपको करंट लगने की भी संभावना होती है। तो अगर आपको जानकारी इस विषय में नहीं है तो प्लीज़ इससे दूर रहें। तो इस तरीके की प्रॉब्लम यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है दोस्तों, साइड से थोड़ी सी पिक्चर आ रही है और लाइनें आ रही हैं इसमें। तो अगर ऐसी समस्या दिखाई देती है तो इसको दूर करने का पूरा तरीका आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो की नई नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो सबसे पहले हम टीवी को खोल लेते हैं और उसके बाद इसमें क्या चेक करना होता है ये मैं आपको दिखाऊंगा, फिर हम लोग इसकी फॉल्ट टेस्टिंग करेंगे। तो इस तरीके की प्रॉब्लम आती है। ये अल्ट्रा स्लिम की टीवी है दोस्तों, आपको दिखा देता हूँ, LG ultra slim है। और नॉर्मल टीवी जो CRT Tv होती है 20 इंच की LG की, लगभग दोनों की पीसीबी चेंज सेम ही होती है, थोड़ा सा चेंजेज है इसमें। तो सबसे पहले मैं इसमें काफ़ी डस्ट है और इसको मैं जैक वगैरह निकाल लेता हूँ, पीसीबी थोड़ा सा बाहर करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। डस्ट क्लीन कर लेने से हमें फ़ायदा ये मिल जाता है दोस्तों कि कोई भी सामान अगर जला हुआ है, ख़राब है, तो आपको आसानी से दिखाई दे जाता है और आगे फॉल्ट की संभावना कम होती है। तो यहाँ पे हम पीसीबी को अब पलट ले रहे हैं और क्या टेस्टिंग करनी है इसके बारे में भी हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम पीसीबी को पूरी तरीके से अच्छे से देख लेते हैं, कहीं कोई प्रिंट वगैरह जो है ब्रेक या ड्राई शोल्डर ऐसा कुछ तो नहीं है। दोस्तों यहाँ पे एक स्विच का कनेक्शन है, क्योंकि मैंने स्विच दबा के रखा था तब मेरा टीवी ऑन था, ये स्विच भी ख़राब है इसकी। तो सबसे पहले हम स्विच को बाईपास कर देंगे, इसको शॉर्ट कर देते हैं, या फिर स्विच अगर आपके पास है तो चेंज कर सकते हैं। तो मैं इसको करके उसके बाद आगे का प्रोसेस करता हूँ, क्योंकि सेट मेरा तभी ऑन रहेगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने वीडियो पास करके जंपर लगा दिया है। अब हम चलते हैं टेस्टिंग पे। मल्टीमीटर को मैं यहाँ पे डीसी रेंज पे लगा देता हूँ 200 पे, और इसके बाद हम लोग चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर का जो हमारा ग्राउंड वाला प्रॉब है, मैं इसको यहाँ अर्थ वाला ऑप्शन है यहाँ पे मैं लगा देता हूँ इसको माइनस पॉइंट पे, और उसके बाद हम मल्टीमीटर से टेस्टिंग करेंगे। तो इस तरीके की अगर प्रॉब्लम होती है तो सबसे पहले हमें क्या टेस्ट करना है इसके बारे में आइए वीडियो में देख लेते हैं।
ये आपका सीआरटी पे पीसीबी लगी होती है, इसमें ट्रांजिस्टर लगे होते हैं कलर के लिए, जो कलर एम्पलीफाई करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं, हमें ब्लू कैथोड ग्रीन और रेड होते हैं। तो मैं ब्लू पे चेक कर चेक कर रहा हूँ। यहाँ पे लगभग हमको पचास साठ सत्तर वोल्ट के आसपास होनी चाहिए सप्लाई, लेकिन यहाँ पे दस वोल्ट के आसपास सप्लाई मिल रही है। मैं आपको पुनः दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे दस वोल्ट की सप्लाई है। अब मैं आता हूँ यहाँ पे देखिए पॉइंट बनी हुई है, यहाँ पे बीस वोल्ट की सप्लाई है। यहाँ पे दोस्तों लिखा भी रहता है आपको एक सौ अस्सी वोल्ट या दो सौ वोल्ट के आसपास सप्लाई यहाँ पे होनी चाहिए। तो ये सप्लाई भी यहाँ नहीं आ रही है। अब हम चलते हैं पीसीबी की तरफ, क्योंकि ये सप्लाई में पीसीबी से 200 वोल्ट की सप्लाई आती है। इस वायर के माध्यम से ये 200 वोल्ट की सप्लाई हमको इस पीसीबी से जाती है। ये रहा आपका जैक पीसीबी का। यहाँ भी देखो 20 वोल्ट यहाँ पर आपको भी आसानी से दिख रहा होगा। 20 वोल्ट की सप्लाई यहाँ पर भी है, तो यहाँ पे 200 वोल्ट की सप्लाई होनी चाहिए। ये सप्लाई हमारी ईएसटी से आती है एक डायोड के माध्यम से, और ये 200 वोल्ट सप्लाई बनती है। ये 200 वोल्ट की सप्लाई एसटी से निकलती है एक डायोड के माध्यम से। एक कैपेसिटर लगा होता है 200 वोल्ट 4.7 एमएफडी का, उसके थ्रू ये दो एक सौ अस्सी वोल्ट सप्लाई ऊपर बन के जाती है। तो यहाँ आपको 200 वोल्ट आपकी एसटी की पिन पे लिखा भी मिल जाएगा। तो इस तरीके की फॉल्ट आने पे हम चेक करेंगे, डायोड लगा होता है, डायोड चेक करेंगे, कैपेसिटर चेक करेंगे। उसके बाद हमारी सप्लाई 180 वोल्ट ऊपर तक जानी चाहिए। जब भी बूस्ट बनेगी एसटी की, फिलामेंट जलेगा तो 200 वोल्ट की सप्लाई ज़रूर जाएगी वहाँ तक। तो आइए हम इसको अब थोड़ा क्लीन करके और देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये कैपेसिटर लगाया गया है और यहीं पे डायोड भी लगा हुआ है। तो डायोड देख लेते हैं ख़राब है कि नहीं, कैपेसिटर भी देख लेते हैं। इन्हीं दोनों में फॉल्ट मिल जाएगा हमें। तो ये कैपेसिटर तो यहाँ पे फूला नहीं दिख रहा है, कैपेसिटर एकदम क्लियर दिख रहा है। इसके बाद हम लोग डायोड को भी देख लेते हैं। तो डायोड हमको देखने में यहाँ पे एकदम क्लीन दिखाई दे रहा है। एक चीज़ हमें दोस्तों यहाँ मिल गया है, ये कैपेसिटर का जो एक टांग है ये टूटी हुई है, यानी यह जंग लग के ख़राब हो चुकी है। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे कैपेसिटर लगा के देख लेते हैं। ये कैपेसिटर 4.7 एमएफडी का है और ये इसको मैं आपको लगा के देख लेता हूँ। 250 वोल्ट सेवन फोर पॉइंट सेवन MFD का है। उसके बाद डायोड भी मेरे पास है, डायोड एक सौ उनसठ लगा होता है, इसको हम बदल के देखते हैं। तो सबसे पहले कैपेसिटर लगा के सप्लाई चेक कर लेते हैं कि हमारी सप्लाई सही हुई कि नहीं सही हुई। तो दोस्तों यहाँ पे मैं कैपेसिटर लगा देता हूँ। यहाँ पे आप दस एम एफ डी दो सौ पचास वोल्ट का भी कैपेसिटर लगा सकते हैं, या लगा भी रहता है किसी किसी सेट में। तो यहाँ पे four point seven F D का कैपेसिटर मेरे पास था और वही लगा हुआ भी था। अब हम इसको सोल्डर करने के बाद देख लेते हैं कि मेरी सप्लाई जो है यहाँ पे 200 वोल्ट आई कि नहीं आई। तो सेट को मैंने यहाँ पे सप्लाई दे दिया है।
और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक सौ पचासी वोल्ट के आसपास सप्लाई हमें मिलने लगी है। तो ये एक सौ पचासी वोल्ट की सप्लाई अब हम सीआरटी की बेस प्लेट पे भी देख लेते हैं। यहाँ पे हमको भी एक सौ पचासी वोल्ट की सप्लाई मिल रही है। और ये हमारा ब्लू पिन था, ब्लू पिन पे भी हमें सप्लाई मिलने लगी। ब्लू, रेड, ग्रीन सभी पे हमें सप्लाई मिलेगी, क्योंकि भी पिक्चर नहीं आ रही इसलिए ब्लू पिन पे हमें 160 वोल्ट के आसपास सप्लाई मिल रही है। कोने पे आपको ए बी लिखा दिखाई दे रहा है। सेट आपका पूर्ण, पूरी तरीके से सही हो चुका है। ए बी यहाँ पे आपको दिखा दे रहे हैं, ए बी लिखा दिखाई भी दे रहा है। इसके बाद हम लोग वीडियो लगा के भी देख लेते हैं कि कोई और फॉल्ट तो नहीं है इसमें। तो इस तरीके के अगर फॉल्ट आती है इसको आसानी से आप चेक कर सकते हैं। 180 वोल्ट की सप्लाई जब ऊपर पहुंचेगी तभी आपका वीडियो आएगा। ये सप्लाई बाय डिफ़ॉल्ट कम हो जाती है तभी वीडियो में प्रॉब्लम होती है। ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, पिक्चर एकदम क्लियर आ रही है, टीवी आपकी सही हो चुकी है। तो ये बहुत ही सिंपल आपके लिए है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।